वालकम बैक टू जागो लहौर जनाब आज मैं आपके इंफोमेशन के लिए तुछ से शेयर करते हैं चलूंँ आज पाकिस्तान समेथ दुनिया भर में प्रीमिचोर बेबी जो है उनके हवाले से वेनस का आलूमी दिर मनाया जा रहा है और इस हवाले से दिस्काशन करेंगे क प्रीमिचोर बहुत होती क्या है इसके हवाले से जो इसके ड्रॉबैक्स है या इसके अमामिल जो सरंदाज होते हैं आने अवारी जिंदगी पर भी दिस्काशन करेंगे उसके लिए हमारे से मौजूद होंगे प्रफेसर आइशा मालेक जो के गानेकॉलोजिस्ट है और अस जनरली अंडिस्टोड के नौ मा की प्रिविंसी होती है तो प्रीमिचोरिटी आप समझ लें कि एक चीज जो वक्त तक पूरे ना पहुंच सके मेडिकल टर्म्स में हम कहते हैं कि 37 वीक्स समझे कि जब नवा महीना शुरू होता है वो 36 वीक्स होता है अगर नवे महीने के और इसकी कंसरन हमें इसलिए है कि इसमें जो बच्चे के मुक्तलिफ औरगन सिस्टम्स है वो भी मुच्यूर नहीं होते कि वो मदर की बॉड़ी के बाहर सर्वाइफ कर सके इंडिपेंडेंटी स्पेशली उसमें उसके लंग्स क्योंकि उसको उक्सिजन मा के खून से मिल उसको शुगर मा के हून से मिल रही है उसका टेंपरिचर और हर कंट्रोल मा के इस मोतों महफूज है जब वो पैदा होगा तो उसने पहली दफा सांस लेनी है और अगर उसके लंग्स में वक्स से पहले वो मादा या सर्फेक्टर नहीं होता कि वो सांस ले सके तो रैस्पर अगर जो सर्वाइफ करें उनमें खुदाना खास्ता माजूर बचों का भी एक प्रपोर्शन होगा चीक हो गया अचा अब हम बात करें तो प्रमेचर बेवी के हवाले से डिफिनेटली जिसने डॉक्टर आइशन एक्स्पेंड किया के नाइन मंच की प्रिग्निंसी होती ह अब वचुहाद केंप इछले कुछ सालों में देख गए कि प्रिमेचर बेवी की रेशन में बहुत साथा हो रहा है well premature babies तो यह कोई एक factor नहीं इसकी वज़ख से premature deliveries होती है यह premature बच्चे पैदा होते हैं यह तीनो factors होते हैं यह factors बच्चे से related भी हो सकते हैं अगर बच्य में कोई genetic problems हों बच्चे में को infections हों तो even in that case it can lead to premature delivery अगर शुण मां के पाट के अंदर 간단bell issue तो यह मुल्टिपल फैक्टर्स के इन्वाल होते हैं हमारे हाँ पाकसा में बिर्थ रेट बहुत ज्यादा है और अर्ली मेरेजिस हैं लैक अफ प्रॉपर एंटीनिटल केर है और प्रॉपर जब फैसलिटीज नहीं होते हैं लोगों को पता नहीं होता है कि बच्चे के मां के पेट के अंदर क्या सिचुवेशन हैं तो उसके लिए प्रॉपर एंटीनिटल जब स्क्रीनिग नहीं होगी प्रॉपर एंटीनिटल स्कैन्स नहीं होंगे फॉलॉप नहीं हो जाइट है और ये सारी चीजे खुद का ख्याल नहीं रखा जाता उस तरह से बूभी एक काक्टर हो सकता है बिल्कुल मैं इसी तरह आने वाली थी कि डॉक्ट साहब ने बहुत सी वजुहात का जिकर किया और यकीनन वो हैं लेकिन मेरे नस्दीग जो सबसे कॉमन पाकिस्तान में वज़ा है प्री मिचॉरिटी की वो है कि हमारी 54 परसेंट जो हैं वो अनिमेक हैं यानि उनमें खून की कमी है और उनमें से 90 परसेंट नूट्रिशनल डेफिशेंसी यानि खुराक की कमी से है तो जब ये माये जिन लागर हैं कमजोर हैं उनमें खून भी नहीं है और उनको मुक्तलिफ बेमारियां जैसे ब्लाड प्रेशर शूगर भी है तो उनके अंदर यह हम देखते हैं कि वो जब ट्रेग्नेंसी का स्ट्रेस पड़ता है उससे को अपनी करसती और उनमें प्री म होते हैं जी बिल्कुल यंगर एज में हाला कि यह कहते हैं कि आपकी कपैसिटी बेतर है लेकिन जैनरली एक एज होती है जो रिप्रड़क्टिव एज में आती है अगर उससे भी यंगर एज में शाधियां कर दें और जब अभी बच्ची का पूरा सिस्टम में जोर नी जि तो उसमें वो जो टीन एज बच्चीों में कॉम्लिकेशन थे स्पेशली उन में एक दम से ब्लड पेशर शूट करना प्री एकलेम्सिया खतरनाक हद तक पहुँ जाना जिसमें बच्चे को खतरा है और बच्चा मा के पेट में भी खतम हो सकता है और डिलिवरी के वक्त भी उसके मौत पाकिया हो सकती है ठीक होगा अश्रक सब अभी हम बात के प्री मेचर बच्चा अब बेबी हो जाते हैं अरली एज में किस तरह की कियर किस तरह की ऐसे मसाइल है जिनको वो कम करने के उनका खयाल रखना पड़ेगा फॉर लांगर दिन ताकि उनमें कोई किसी किस प्री मेचर बच्चा चुंके अभी पूरा सिस्टम उसका कोई भी मेचर नहीं है थिर्टी सेवन वीक से पहले उनका ब्रेन, उनके लंग, उनके इंटस्टाइन, उनके स्किन, उनके किड्नी, I mean every system of the body that is not mature जब इसरा का बच्चा पैदा होता है तो it is a real challenge for the doctor, for the parents, for the whole nursing staff, कि उस बच्चे की देखमाल कैसे करनी है इसरा का बच्चा बच्चा पैदा होता है तो हमें बहुत सारी इकदमात करने पड़ते हैं जिसमें बच्चों को निजामे तनफुस वेंटिलेटरी सपोर्ट देनी पड़ती है, आक्सिजन देनी पड़ती है उसके इसके इसलाव pierws हूं कि नि nein की भी कमी होती है इन में कैलशियम की भी कमी होती है इनका तंप आंप्रेचर इंस्टी इस होती है बहुत थंडे जल्दी हो जाते हैं तो सवा टे से जल्दी पूल सबढ़ का है इनका का इनकी थेमिरिच Als QU का इनके एनके बच्छों की आइज पर और और बहुत सरे सिस्टम ब्रेन वर दिखने पड़ते हैं कि डिवेलमेंटली नॉर्मल है या नहीं है अच्छा डिवेलमेंटली नहीं हो पाती है उसके बहुत सारे फैक्टर जिससे भी आपने हमारी से डिसकास किये अब मदर उसके हवाले से क्यों अच्छों को डाइट भी देनी है मदर फीट पे रखना है सारी चीजें नशन अमा के लिए मेजर फैक्टर्स आप क्या समिछते होने चाहिए देखें मैं आज एक बहुत बड़े फोरम पर बैठा हूं मैं इट्स ए ग्रेट अपर्चुनिटी फोर मी जो मेरी सारी माहों से रिक्वेस्ट रहेगी और बलके सारी कम्यूनिटी से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे मुल्क में जो एक sort of a myths हैं वी नेवर प्रमोट मादका वेबिक जाट इघकाश चूंNet हमारे हाँ जापों जल्दी कहते है जी specify कि दबेका दूदуется बता दें ,भिके के दूद है मॉबिडिटी बचे के जो जहनी जिसमानी नुकसानात की जिमादा सब ज़्यादा डिपे के दूद है माँ के दूद को हमेशा अंडरेस्टिमेट किया जाता है प्री मेचुर जब बचा पैदा होता है तो उसमें जोंके इम्मिनिटी की भी कमी होती है हमें कोशिच यह होती है कि मां के दूद में जो नूट्रियंट्स हैं वो चाहे उसको नाली के थू दें चाहे उसको हम डिरेक्ट लगा के दें हम प्रॉपर लैक्टेशन करें तो जब तक हम यह चीज़ इस्टैबलिशन नहीं करेंगे तो बच्चे की जो आउटकम है वो इट नॉट बी में नॉट बी गुड अच्छा ठीक हो गया जिसे भी ने कहा मदर फीड नॉमली नहीं अवाइड उसका इतना जादा नहीं फोकस किया जाता लेकिन बहुत सर ऐसे ऐलमेंट पर जिस पर मदर फीड प्रेफर भी की जाती है दॉक्टर की जानेब से रिकमेंड भी की जाती है क्या फवाइद होते हैं प्रीमिचूर बीबी के लिए प्रीमिचूर बच्चों के लिए तो और भी जरूरी है इसलिए कि उनका क्योंकि जैसे रॉप साइब ने का कि उनका हास्मा पूरा काम नी कर रहा हुता तो जो यह मदर की फीड है वो कस्टमाइज है या समझें कि ए प्रीमिचूर बच्चों के लिए तो वो समझें कि उनके लिए एक जिंदगी है अगर उनको मदर फीड में सचें ठीक हो गया अच्छा एक में बहुत इंपॉर्टन फोर्म है तो ही मैसिज देना चाहूंगी कि एक आप सुनते होंगे कि कई और ती जिनकी एक दफानी बार वक से पेले बच्चा हो जाता है नहीं पांच चाहा साथे में 10 прилож जो खखें में हो गया और अनक Carbon को और अगर डम में मिलिग दक और जाता है पानी ले कर जाता है और जब पर जब तक पयंचती है है तो उसकल पंचता है तो उसका पשपिधान से पहले ती緊 al के हो जह जाती है और इसके लिए सर्वाइकल सर्कलाज यानि एक टांका जो तीसरे मां के एंड पे लगता है और उससे 100% तो नहीं लेकिन 70% चांसे बढ़ जाते हैं कि वो प्रिदेंसी पूरे दिनों तक पहुंचे हैं इस होई से मजीद बात करेंगे कॉल यानि ले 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 ते मिस्स नवीद अबरसाथ असलामलेकोm क्या जाएंगे मिस्स नवीद? मैंने बेटा दो सवाल करने दॉक्तर से बहुत मेरबनी दॉक्तर आएं हैं बहुत बहुत शुक्रिया इतनी इन्फोमेशन देते हैं अच्छा बात यह मैंने करनी है कि एक तो मेरे जाननेवले जिनकी बच्ची का तीन मा की प्रेगनेंसी खतम हो गई है तो कि उसकी यह प्रॉब्लम थी उसके ना साइज एग का साइज ना भड़ता नहीं था और अब यह है कि उसका एग का ही मसला है उसका एग भूटा नहीं है और नाजो के उसकी स्किन और दूसर सवाल मेरा यह है कि मेरी अपनी बेटी उसके पेले बेटी हुए आठ मा के बाद उसका ना उन्होंने फीट बं करवा दिया उसके घर वालों नहीं कि आपका पेड़ खराब रहता है कि बच्चे को भी हो रही है और अब वो माशाला फिर प्रेगनेंट है इसका तो कोई यह दूसरा मुझे बताना है आपने कि बच्चे माँ अगर उसकुछ ठाते हैं प्रॉब्लम होती है मां के फीट से और यह एग का प्लीज मुझे बता है वो एक्चुली मिस्ट अबॉर्शन इसको कहते हैं यानी प्रेगनेंसी शुरू हुई लेकिन फिर वो आगे नहीं बाड़ी एक खास स्टेच से आगे उसमें एक्जैक्ट यह नहीं कह सकते है कि एगी कमजोर हो सकता है कि अंडे की कमजोरी हो हो सकता है कि स्पर्म की कमज हैं जो और अल्ट्रसाउंड पर फॉलो कर सकते हैं कि उसका एग हेल्प मचियूर हो लेकिन एक के लावा एक टोटल अप्रोच बनाएं जिसमें इन सारी चीज़ों को चेक किया चाहिए और अपिर अगली प्रेगनेंसी प्लाइन करें चीक हो गया जो के हवाले से 8 मां के ज हелकां प्लाइख तो मां दूद नहीं कyuएं थी हैं कि मांसे प्लाए हुआ हैं यह मैं इसका जवाब दूगा पहले मैं जो बचा पैदा होते हुंग होTw। Tan sẽो ऑफ पैदा हुआ हुआ मांसे दूद प्ला सकते हैं अश्र्ण करा मां का आपैट नहीं हैं यह ए तो मांसे बड बड़ी नेमत है आज के लाब जितनी बचों में एस्थमा रेस्पटी सिस्टम की मिमारियां देख रहे हैं यह सारी के सारी यह हाई प्रोटीन डाइट जो होती है फॉर्मले जो बचे को मुटा करने के लिए डाली जाती है यह सारे उसी के रिजल्ट के दौर पर आरही है तो PEakति होगो तो मा तो मा कुछ खा खाले और उसे बचे के पेट में गैस हो जाती हैकँ कॉलिक हो जाता है मैं कुछ थंडा चीज खाले तो बच्छे को नजला हो जाता है मा क्दूद अपना टेम्परेचर बेस बन तयों हुए उसकी खास कॉंपोज rayon होती है ठीक है तो इनका हकीकत से कोई तालुक नहीं है आप इस मेसिज को जितना पहुंचा सकते हैं यह सारे मित्स हैं कि मादव फीड के भी आपने था तो उसके बहुत कुछ हर्शे बाद बचों को काव मिल्क को भी शिफ्ट कर दिया जाता है वो कि सथ तक बेहते रहते हैं देखें जी फॉमला फीडिंग हो या टॉप फीडिंग हो जिसे मैंने पहले भी या जिसका था मैंने पहले बिया था कोई alternate नहीं है नेमुल बदल नहीं है लेकिन हमारे हाँ अगर तो establish कर लें कि काव मिल्क खालिस है या गवाले का दूद खालिस है या वटवर यह नहीं कर सकते तो उससे पिर बहतर है comparatively क्या फॉमला दे दें फॉमला दूद नहीं होता है इसको दूद नहीं का जासा है इस काव मिल्क जाता है कि आप ले लें लेकिन काव मिल्क में बहुत स्यादा हाई फॉसफेट होते हैं जिसकी वज़ा से बच्चों में सम्टाम क्यल्शियम बहुत नीचे चला जाता है लेकिन बहतर यह है कि फॉर्टिफाइड आप एक फॉमला यूज कर लें लेकिन आप मेरे ख्याल है कि इस रिलिजियर ससाइटी आप दो साल तक तो कुरान शरीफ में भी का गया है कि माय दूद भिलाएं ठीक है जितना पॉसिबल हो सकता है क्योंकि उसकी रीज़न है कि जितनी बचों की मैंटल ग्रोथ सबसे ज्यादा हमारे हाँ जो मैंने अब्सर्व किया ह सविर्स में हैं दो सेंकंट बहुत जएदा मधर फीट जहip होती है बहुत जएदा अमीर कभी लोग मदफीट करते और बहुत जएदा घरीप लोग मतभी करते हएं बड़े लोगों को पता होता है कि एसके बै Неट हम पस पैसे नाई है दरम्यान वाला जो में अब्या कर इसमें अब बनिस देने की लोगों को इतनी जादा जरूरुराही थीक है वो धूर ले लिए दिलशाथ सब ने अस्लाम लेकुम हलो अस्लाम असलाम जी कया पुछने साहेंगे मैं पुछने जारा था कि मेरा बच्चा टेर मांका है और उसके पेड़ में गैस हो जाती है बहुत ज्यादा और दवाईयां दे दे के तक्रीबन टेर मांका बच्चा रहा है टेर मां से दवाईयां ले ले लिए उसकी ठीक हो गया थाइंकि समस्ट पर कॉलिक भी यह जिसको हम गैस कहते हैं या इसको दूसरा नाम इंगलिश में कॉलिक भी कहते हैं देखें पेरी बात हो यह हर रोने वाला बच्चा कॉलिक नहीं होता सबसे पहले तो यह स्टेबिश कर लिया करें कि क्या उस बच्चे की नैपी तो नहीं वेट है क्या उस बच्चे के नैपी रैश तो नहीं बना हुआ बहुत सरे माईं और एप कर देती हैं जिसे बच्चा बहुत ज़्यदा रोता है तो इन सब चीजों को उसके बावजूद भी सम टाम बच्चे रोते और यह को बिमारी नहीं है तो इसके लिए आप बहुत ज़्यादा मार्केट में कत्रे और चीजें अवेलेबल हैं तो आप कोशिक करें कि आप इन चीजों को चेक कर लें आप कोई चीज सौम फ़रा कि लाची का पानी भी सम टाम दिया जाता है लेकिन जिसे फीडर दे दिया जाता है सम टाम फीडर के तो मैं से तो फीड के से रो रहा है और उसके पेट में गय से बेतर है कि अपने किसी करिभी जो चीज पीडियेटिशन वहां से वैल्यूइट करूएं क्योंकि यही चीज रीफ्लक्स में होती है हो सकता है कान में इंफेक्शन हो सकता है पेट में इंफेक्शन हो जो कि आप इसी तरीके से क्यो झाल झाल